गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज हम नेक्स्ट अभी जो हमारा बाकी था एक्सरसाइज सेवन बी में सिक्स से fill in with greater less और इक्वल तो आपको इसमें कैसे करना है तो सबसे पहले आपको ऐसे ऐसे क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेना है। तो पता चल जाएगा नीचे नाइन नाइन है सेवन नाइन जा कितना होता है? सिक्सटी थ्री होता है कि नहीं होता? ये मैं आपको कैसे करना है इसके लिए बता रही हूँ। अब सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर। तो देखो, अब ये कौन सा है? सिक्सटी थ्री बड़ा है कि फिफ्टी फोर बड़ा है? कौन सा बड़ा है? सिक्सटी थ्री बड़ा है? है कि नहीं? तो बड़े के सामने आता है। तो इसमें कैसे आएगा? ऐसे इसकी आपको पता है क्या सिखाया था? जो भी नंबर बड़ा है उसके सामने मुँह खुला। तो देखो ये वाला बड़ा है सिक्सटी थ्री, तो इसके सामने हमने क्या किया? इसके सामने हमने मुँह खुला रखा। अब देखो दे, दो दिया है, थर्टीन इंटू फिफ्टीन करोगे तो कितना आएगा? वन हंड्रेड नाइन्टी फाइव। और फोर्टीन इंटू फिफ्टीन करोगे तो क्या आएगा? टू हंड्रेड टेन। इसमें आएगा one hundred ninety five and two hundred ten. तो दोनों में से कौन सा बड़ा है? ये वाला। तो किसके सामने? इसके सामने आएगा। फोर्टीन के सामने ये बड़ा है तो फोर्टीन वाला बड़ा है तो उसके सामने मुंह खुला रहेगा। अब हमें नेक्स्ट दिया है थर्टीन एट जा कितना होता है? थर्टीन एट जा आपको देखना है। थर्टीन एट जा वन हंड्रेड फोर होता है और सेवन नाइन एट जा सेवेंटी टू। तो कौन सा बड़ा? ये बड़ा हुआ तो किसके सामने आएगा? ये इसके सामने है तो इसके सामने ये बड़ा आएगा। आपको क्रॉस मल्टीप्लाई करके देख लेना है कि कैसे कौन सा बड़ा है। तो ये बड़ा है तो इसके सामने किया। अब वैसे ही देखो यहाँ पे नेक्स्ट हमें दिया है डी वाला। क्या है? डी वाला। अब यहाँ पे डी का दिया है तो twelve into thirteen and seventeen into twelve. तो कौन सा बड़ा है ये? ट्वेल्व इंटू थर्टीन करे, करोगे तो वन हंड्रेड फिफ्टी सिक्स एंड इसका करोगे तो टू हंड्रेड फोर। तो कौन सा ये बड़ा हुआ? टू हंड्रेड फोर। तो टू हंड्रेड फोर बड़ा है इसका थर्टीन ट्वेल्व। तो किसके सामने आएगा? इसके सामने उसका मुंह खुला रहेगा, बड़ा है इसीलिए। और अब नेक्स्ट हमें दिया है देखो नीचे fifty four into twenty one और फोर्टी थ्री इंटू, तो आप fifty four into twenty one करोगे तो यही बड़ा आएगा, है कि नहीं? ये दोनों नंबर बड़े, तो ये forty three into twenty one करोगे तो छोटा आएगा। तो किसके सामने? ये वाले के सामने आपको मुंह खुला करके रखना है। जो भी नंबर बड़ा है उसके सामने आपको खुला रखना है। तो देखो fifty four into twenty one दोनों नंबर बड़े, तो कौन से? यही वाले में कि ये बड़ा होगा इसका, तो इसके सामने आपको मुंह खुला रखना है। अब वैसे ही आपको यहाँ पे नेक्स्ट दिया है देखो इसमें आपको इसमें भी देखो यही करना है। टू फाइव फाइव वन जा फाइव और टू टू जा फोर। तो आपको ये क्रॉस मल्टीप्लाई करना है। तो five into one two into five one जा फाइव टू टू जा फोर। तो कौन सा ये वाला बड़ा हुआ?
ये फाइव वन जा फाइव एंड टू टू जा फोर, तो ये बड़ा हुआ तो किसके सामने आएगा? इसके सामने क्या आएगा? मुंह खुला रहेगा। अब नेक्स्ट दिया है सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर, है कि नहीं? सेकंड क्या दिया है? सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर आता है। कितना आता है? ये तो देखो, ये five into seven and six into nine, seven five जा थर्टी फाइव और सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर। तो कौन सा ये वाला बड़ा हुआ तो किसके सामने आएगा? मुंह खुला इसके सामने आएगा। देखो ये फिफ्टी फोर बड़ा हुआ ना, हमने इसका किया। तो अब देखो ट्वेंटी वन इंटू थ्री करना है, three into twenty one, seven into twenty one. देखो ये करोगे तो ट्वेंटी वन थ्री जा सिक्सटी थ्री और ये सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री, दोनों देखो सेम नंबर आए, दोनों को हमने मल्टीप्लाई किया तो कैसा आया? सेम आया। जब सेम आए तो किसकी साइन आती है? इक्वल। तो यहाँ पे किसकी साइन आएगी? इक्वल की आएगी। अब सबको आपको यहाँ पे ऐसे ही करना है। इलेवन फोर जा कितना होगा? इलेवन इंटू फोर तो फोर्टी फोर। अब यहाँ पे भी देखो क्या दिया है, ट्वेंटी वन इंटू थ्री दिया है तो क्या आएगा? सिक्सटी थ्री। तो कौन सा ये बड़ा हो गया। अब देखो ये आपको याद रखना है कि ये थ्री फोर्थ है तो यहाँ पे देखो कौन सा बड़ा है, ये वाला है कि नहीं? देखो यहाँ पे इलेवन ट्वेंटी वन ही है, यहाँ पे इलेवन डिवाइड ट्वेल्व है तो इलेवन फोर जा फोर्टी फोर, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स। तो कौन सा बड़ा हुआ? ये फोर्टी फोर बड़ा हुआ तो किसके सामने करेंगे? इसके सामने क्या आएगा? मुंह खुला आएगा। अब नेक्स्ट हमें दिया है देखो ई वाला, इसमें भी आपको क्या करना है? क्रॉस मल्टीप्लाई। सिक्सटीन सेवन जा वन हंड्रेड ट्वेल्व और फोर्टीन एट जा भी वन हंड्रेड ट्वेल्व होता है। कितना होता है? वन हंड्रेड ट्वेल्व। दोनों में क्या आ रहा है? One hundred twelve, one hundred twelve आ रहा है। तो क्या होगा? किसकी साइन आएगी? इक्वल की। अब आपको देखो यहाँ पे नेक्स्ट में कैसे करना है, तो सबसे पहले मिक्स्ड वाला है तो twenty one into four plus eleven, twenty one into four क्या आएगा? एटी फोर, उसमें इलेवन ऐड करोगे तो नाइन्टी फाइव डिवाइड ये। अब ट्वेंटी वन फाइव जा कितना होता है? नाइन्टी फाइव। वैसे इसका फाइव थ्री जा fifteen, sixteen, seventeen, seventeen and three. तो अब इस ये कट हो रहा है तो फाइव यहाँ पे फाइव आ रहा है ट्वेंटी वन, तो यहाँ पे फाइव और वन है तो कौन सा बड़ा ये वाला हुआ? सेवनटीन थर्ड आ रहा है तो किसके सामने? इसके सामने क्या आएगा? मुंह खुला आएगा। वैसे ही सबको ये करना, फाइव टू जा टेन और वन इलेवन, इलेवन और यहाँ पे भी कितना आएगा? वन। अब यहाँ पे देखो फाइव थ्री जा एट और वन नाइन। अब यहाँ पे आपको क्या याद रखना, इलेवन है फाइव टू जा एट और वन नाइन और फाइव टू जा टेन और वन इलेवन तो ये वाला हुआ बड़ा हुआ कि नहीं? तो किसके सामने आएगा मुँह खुला? इसके सामने आएगा। ये बड़ा हुआ इसलिए फाइव टू जा टेन और वन इलेवन और ये फाइव टू जा एट और वन नाइन। अब वैसे ही आपको यहाँ पे दिया है नेक्स्ट वाला देखो। फोर, यहाँ पे देखो, ये फोर्टीन और टेन है तो ये रहेगा अब टेन वन जा टेन। क्या आता है? टेन वन जा टेन और वन इसका करेंगे टेन वन जा टेन और फोर, फोर्टीन और यहाँ पे टेन। अब तो कितना आया? Fourteen ten fourteen ten. देखो ये भी इसका भी फोर्टीन और टेन, इसका भी फोर्टीन और टेन, तो किसकी साइन आएगी? इक्वल की आएगी, क्योंकि फोर्टीन और टेन हुआ, फोर्टीन और टेन तो कितना हुआ? दोनों देखो फोर्टीन टेन, इसका किया टेन वन जा टेन और वन फोर फोर्टीन, तो फोर्टीन टेन और ये फोर्टीन टेन, तो किसकी दोनों सेम हुए दोनों साइड, तो कि, किसकी साइन आएगी यहाँ पे? इक्वल की साइन आएगी। अब वैसे ही आपको यहाँ पे नेक्स्ट दिया है, तो सब में आपको ऐसे एट टू जा सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन ऐसे। अब वैसे यहाँ पे आपको टू सेवन जा फोर्टीन, फोर्टीन और फाइव नाइनटीन, बट आप अब यहाँ पे नाइनटीन और एट आएगा और नाइनटीन और सेवन, बट आप ये दोनों का अब ये सेम नहीं है तो इसका आप डिवाइड करोगे तो टू पॉइंट फाइव और इसका डिवाइड करोगे टू पॉइंट सेवन, तो कौन सा बड़ा हुआ? ये सेवन वाला टू पॉइंट सेवन, तो किसके सामने? इसके सामने क्या आएगा? मुंह खुला आएगा। वैसे ही आपको नेक्स्ट में ऐसे ही करना है, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव और फोर कितना आएगा? फोर्टी नाइन आएगा। बट आपको इसमें भी क्या करना है, सेवन, तो ये, ये कौन सा, ये छोटा हो जाएगा, ये बड़ा है इसे, तो किसके सामने? इसके सामने आपको मुंह ऐसे खुला रखना है। अब हमें देखो नेक्स्ट दिया इसमें write in descending order. Descending मतलब आपको कैसे जाना है इसमें, डिसेंडिंग मतलब बड़े नंबर से आपको कहाँ तक, छोटे नंबर तक लिखना है। यहाँ पे तो सब सेम लिखा हुआ है, तो सबसे पहले अब ये वाला दिया है तो इसमें क्या करेंगे, नाइन वन जा नाइन, नाइन और वन आपको कितना है यहाँ पे फोर है, नाइन के अंदर हमें फोर ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये थर्टीन हो जाएगा। नाइन के अंदर हम फोर ऐड करेंगे, देखो ये है तो नाइन वन जा नाइन, उसमें जैसे कर रहे हैं nine into one plus four, जब ऐसे मिक्स Fraction वाला है तो नाइन, नाइन वन जा नाइन, उसमें फोर ऐड करेंगे तो कितना आएगा, थर्टीन और नाइन, तो ये सबसे बड़ा हुआ। डिसेंडिंग मतलब आपको बड़े नंबर से छोटे नंबर तक, तो सबसे पहले कौन सा ये वाला नंबर आएगा, तो मैं यहाँ पे लिख रही हूँ वन फोर नाइन। अब नेक्स्ट बड़ा नंबर अब देखेंगे, ये हो गया। अब सबसे बड़ा कौन सा ये दिखाई दे रहा है आपको, एट नाइन, ये आ गया। अब कौन सा ये है, सेवन, सेवन नाइन, इसके बाद सिक्स नाइन, इसके बाद टू नाइन।
है कि नहीं? डिसेंडिंग ऑर्डर मतलब आपको बड़े नंबर से छोटे नंबर तक जाना है। तो देखो ये मैंने पहले क्यों लिखा लिखा नाइन वन जा नाइन और फोर थर्टीन हुआ, इसलिए एट सेवन सिक्स टू। अब वैसे ही यहाँ पे देखो सब में देखेंगे ऊपर फिफ्टीन दिया है बट नीचे देखना है आपको। तो सबसे पहले क्या करेंगे हम, यहाँ पे आपको दिया है तो क्या करना है कि सबसे पहले फिफ्टीन ऊपर दिया है तो अब यहाँ से नीचे देखना है आपको thirteen seventeen nineteen twenty one और ये दिया है तो इसमें कैसे आएगा। तो सबसे पहले आपको इसमें अरेंज करना है तो सबसे बड़ा, तो सबसे बड़ा इसमें कौन सा है वो देखेंगे। जब ऐसे ऊपर नीचे हो तो आपको इतना याद रखना है इसमें कैसे कि अब ये नीचे वाले में जब डिसेंडिंग ऑर्डर है तो छोटे नंबर मतलब ये बड़ा होगा थर्टीन फाइव, उसके बाद आएगा आपका, तो सबसे पहले लिखेंगे फिफ्टीन थर्टी, उसके बाद फिफ्टीन सिक्सटीन, अब fifteen seven sorry seventeen, next आएगा fifteen nineteen and fifteen twenty one. आपको ये सिंपल है, इतना याद रखना। अब नेक्स्ट दिया है हमें डिसेंडिंग ऑर्डर है तो सबसे पहले ये बड़ा कौन सा, ये वाला है sixty five, sixty five divide seventeen. अब, अब देखो सेवन, सेवन, सेवनटीन थ्री जा फिफ्टी वन और उसमें वन ऐड करेंगे तो फिफ्टी टू आएगा, तो थ्री वन सेवनटीन। अब वैसे सेवनटीन टू जा forty, thirty four, thirty five, thirty six, तो अब देखो थर्टी सिक्स सबसे बड़ा हुआ इसमें, तो टू, टू और सेवनटीन। अब नेक्स्ट देखना है, अब कौन कौन सा बचा, नाइनटीन और सेवनटीन। अब यहाँ पे आएगा इलेवन और सेवनटीन। आपको ये जब ऐसे नंबर है तो आपको मल्टीप्लाई करके देख लेना है। तो सब में ये नीचे वाला है, जब ऐसे ऊपर दिया हुआ तो उसमें आपको डिसेंडिंग में क्या याद रखना है, छोटे छोटे से बढ़ा जाना है इसमें। अब नेक्स्ट हमें दिया है राइट इन एसेंडिंग ऑर्डर। किसमें, एसेंडिंग ऑर्डर में आपको लिखना है, मतलब एसेंडिंग ऑर्डर में है तो आपको छोटे नंबर से जाना है। तो फोर सेवन, फोर के बाद फाइव, अब ये है सिक्स, अब सेवन टू जा फोर्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन हो रहा है, तो कौन सा ये वाला आएगा, और अब टू थ्री सेवेंथ। देखो फोर फाइव सिक्स, अब एसेंडिंग मतलब किसमें, छोटे नंबर से बड़े तक जाना है। अब वैसे नेक्स्ट दिया है हमें, सब में सेम है, ट्वेंटी वन ट्वेंटी वन है। अब नेक्स्ट देखेंगे तो ट्वेल्व है सबसे छोटा नंबर, तो ट्वेल्व ट्वेंटी वन, उसके बाद देखो फोर्टीन है ना, फोर्टीन ट्वेंटी वन, अब सेवनटीन, अब देखो ट्वेंटी वन वन जा ट्वेंटी वन और टू एड करेंगे ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री, तो ये कौन सा है सबसे बड़ा है, मतलब यही आएगा twenty two divide twenty one. अब next one and two twenty one. आपको इतना सिंपल ही इसमें याद रखना है कि जब एसेंडिंग ऑर्डर में छोटे नंबर से बड़े तक जाना है। अब नेक्स्ट हमें दिया है, ऊपर दिया हुआ है देखो फाइव फाइव फाइव, तो इसमें कैसा होगा, उल्टा करना है आपको कि जब यहाँ पे एसेंडिंग दिया है तो क्या करोगे, इसमें बड़े से आपको कैसे जाना है, जब ऊपर दिया हो सेम नंबर और नीचे यहाँ पे अलग-अलग दिया हो, तो अब मैंने यहाँ पे छोटे से बड़े गए तो आपको यहाँ पे बड़े से जाना है। तो सबसे पहले बड़ा कौन सा थर्टीन है, फाइव थर्टीन, उसके बाद आएगा फाइव ट्वेल्व, इसके बाद आएगा five eleven, five ten and five nine. ऐसे देखो, वैसे ही देखो यहाँ पे था डिसेंडिंग ऑर्डर में, तो डिसेंडिंग ऑर्डर में तो सबसे पहले तो हम क्या लिख करते हैं, बड़े से छोटे जाता है, बट जब ऊपर जहाँ पे सेम नंबर होते तब इतना सिंपल याद रखना है आपको, उससे उल्टा करना है जो भी दिया है उससे। हम यहाँ पे देखो जब डिसेंडिंग ऑर्डर था तो हम बड़े से छोटे, छोटे, छोटे नंबर से लास्ट में बड़े नंबर तक जा रहे थे, तो जब यहाँ पे देखो ऊपर जब आया तो क्या किया, उल्टा किया, बड़े नंबर से छोटे नंबर तक गए। अब नेक्स्ट हमें देखो, देखो अब वो दो थे नहीं करने आपको, इलेवन ट्वेल्व वाला है वो, reduce the fraction to lowest term में। सबसे पहले लोएस्ट टर्म हमें लिखने हैं, तो थ्री वन जा थ्री और थ्री थ्री जा नाइन, तो क्या होगा वन थर्ड। लोएस्ट टर्म मतलब जो छोटे से छोटा होता है वो। अब आपको देखो फोर टू जा एट एंड क्या आएगा, फोर टू जा एट और नाइन टू जा एटीन, है कि नहीं। तो सब में टू के टेबल में फोर टू जा टू फोर जा eight and two nine two nine जा एटीन, तो कौन सा हो गया इसका लोएस्ट टर्म फोर नाइन्थ। वैसे ही आपको सब में कट करके जाना है। अब सेवन थ्री जा twenty one and seven to जा फोर्टीन, तो थर्ड, थर्ड टूथ वो हो जाएगा। अब फिफ्टीन, फिफ्टीन टू जा थर्टी एंड फिफ्टीन फाइव जा सेवेंटी फाइव, तो इसका क्या हो जाएगा टू फिफ्थ हो जाएगा। अब वैसे यहाँ पे दिया है आपको एटीन नाइन जा one hundred forty four and eighteen five जा एटी, अब नाइन फिफ्थ। तो ये सब आपको क्या करना है, नाइन फिफ्थ।
ये लोएस्ट टर्म, तो ये उसके कट करके आपको जो आंसर है वो लोवेस्ट टर्म है। अब which of this are in lowest term, तो आपको देखना है कौन सा लोवेस्ट टर्म में है। तो देखो ये थर्ड तो वही है, देखो कट नहीं हो रहा है। अब ये देखेंगे तो फाइव वन जा फाइव, फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो वन फोर तो ये कट हो रहा है। अब ये देखो ये भी नहीं हो रहा है, कोई भी टेबल में भी ऐसे नहीं हो रहा है, एक ही टेबल में नहीं आ रहा है, तो ये भी नहीं है। कौन कौन से है तो लोएस्ट टर्म हमें मतलब, तो अब ये कोई भी तो यही का ये रहेगा फोर्टी और फोर्टी वन, इसमें भी सेवेंटी टू सिक्सटी वन रहेगा। तो एक देखो ये वाला कट है तो लोएस्ट टर्म में से कौन सा, तो ये कौन सा नहीं है, तो ये वाला, क्योंकि ये कट हो रहा है। तो अब इसको नंबर लिखने हैं तो थ्री इलेवन कौन सा है देखो, तो थ्री इलेवन और ट्वेंटी फाइव थर्टी सिक्स चालीस forty one forty and forty one seventy two and sixty one, ये सारे कौन से हैं लोवेस्ट टर्म। आपको सिर्फ ये लोवेस्ट टर्म लिखना था इसमें। तो ये वाला है देखो कट हो रहा है तो ये नहीं है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, ये ये नहीं लिखना है, बाकी जितने नंबर है वो आपको ऐसे नीचे आंसर में लिख देना है। आज मैंने आपको जो करवाया वो आज ये वाला सब आपको किसमें टेक्स्ट बुक में ये करना है, बाकी का आपको नोटबुक में जहाँ से हमने कल आधा छोड़ा था वहीं से ही आपको किसमें करना है, ये किसमें नोटबुक में आगे सी डब्ल्यू में करना है। Thank you.